नमस्कार दोस्तों, हमारे चैनल Life Keeper में आपका स्वागत है। माँ गंगा सब पर अपना आशीर्वाद बनाए रखे। दोस्तों, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना और video को लाइक करना न भूलें। दोस्तों, बहुत लोगों के घरों में गंगाजल रखा रहता है। पुराणों में गंगा को स्वर्ग की नदी माना गया है। मान्यता है कि गंगा के पावन जल में स्नान करने से व्यक्ति के सभी पाप दूर होते हैं और मोक्ष की प्राप्ति होती है। यही कारण है कि तमाम तीज त्योहारों पर बड़ी संख्या में लोग गंगा तट पर स्नान दान आदि के लिए पहुंचते हैं। पवित्र नदी जिसे गंगा के नाम से भी जाना जाता है, गंगा एक ऐसी नदी है जो मानव जीवन में स्वच्छता लाती है। उनके पवित्र जल में तैरकर उनके अस्तित्व को शुद्ध किया जाता है। गंगा को भारत की सबसे पवित्र नदी माना जाता है और यह गंगोत्री ग्लेशियर की गहराई से निकलती है। गंगा, जिसे अन्यथा गंगा के रूप में जाना जाता है, मानव जीवन में पवित्रता लाती है। उसके पवित्र जल में स्नान करने से व्यक्ति अपने अस्तित्व के मूल में शुद्ध हो जाता है। धार्मिक मान्यताओं के अनुसार यह नदी स्वर्ग में बहती थी और भूमि को शुद्ध करने के लिए पृथ्वी पर लाई गई थी। भगवान शिव ने नदी को अपने बालों की जटाओं में फंसाकर और उसे सात सहायक नदियों में छोड़ दिया। प्राचीन परंपराओं से धार्मिक और शुभ कार्यों के लिए गंगाजल का उपयोग किया जाता है। चाहे बच्चे का जन्म हो या किसी व्यक्ति की मृत्यु, गंगाजल से सभी को पवित्र किया जाता है। मान्यता है कि गंगा के पावन जल में स्नान करने से व्यक्ति के सभी पाप दूर होते हैं और मोक्ष की प्राप्ति होती है। यही कारण है कि तमाम तीज त्योहारों पर बड़ी संख्या में लोग गंगा तट पर स्नान दान आदि के लिए पहुंचते हैं। ऐसा करने से पहले आपको यह जरूर पता होना चाहिए कि गंगाजल को किस पात्र में रखना और कहां रखना चाहिए। आइए गंगा जल से जुड़े जरूरी नियम और उपाय जानते हैं। गंगाजल की एक प्रमुख विशेषता यह है कि यह लंबे समय तक खराब नहीं होता है, इसीलिए इसका जल सबसे पवित्र माना जाता है। भगवान शिवजी की जटाओं से निकलने के कारण इसके जल को बहुत ही पवित्र माना जाता है। अधिकतर घरों में रखा गंगाजल को कहाँ और किस दिशा में रखना चाहिए यह बहुत लोगों को मालूम नहीं रहता है और वो ऐसी जगह गंगा जल रखते हैं जहां रखने से उनको फायदा तो बिल्कुल नहीं होता है, पर इसका नुकसान जरूर हो सकता है।
दोस्तों, ये video ke madhyam se ham ये जानेंगे कि गंगा जल के लिए घर में वो कौन सा स्थान अच्छा है जहां गंगा जल रखने से घर में हमेशा खुशी ही खुशी रहेगी, और इसी के साथ साथ जानेंगे गंगाजल के प्रयोग। दोस्तों, गंगाजल को हमेशा अपने घर के ईशान कोण यानी पूजा घर में ही रखना चाहिए। गंगाजल को भूलकर भी प्लास्टिक की बोतल या डिब्बे में नहीं रखना चाहिए। प्लास्टिक में रखा गंगाजल पूजा के लिए अशुद्ध माना जाता है। गंगाजल को हमेशा तांबे, चांदी, मिट्टी या फिर कांसे के पात्र में ही रखना चाहिए। इन पात्रों में गंगाजल रखने से वह हमेशा शुद्ध रहता है। गंगाजल को भूलकर भी उस दिन हाथ ना लगाएं जिस दिन आप मांस या मदिरा का सेवन किए हों। साथ ही उस कमरे में भी गंगाजल को ना रखें जहां आप इनका सेवन कर रहे हों। इससे ग्रह दोष तो लगता ही है, साथ में पाप के भागीदार भी बनते हैं। जब भी गंगाजल का प्रयोग करना हो तो सबसे पहले अपने हाथ अच्छे से साफ कर लें। इसके बाद प्रणाम करके ही इसका उपयोग करना चाहिए। गंदे हाथ से गंगाजल स्पर्श करने पर ग्रह दोष लगता है। गंगाजल को कभी भी ऐसे स्थान पर नहीं रखना चाहिए जहां अंधेरा हो। यदि आपके पास थोड़ी मात्रा में गंगाजल है तो आप पूजा वाले जल में उसे मिलाकर उसे गंगाजल की भांति ही प्रयोग में ला सकते हैं। घर की बुरी शक्तियां, नजर दोष और नकारात्मक ऊर्जा से बचाए रखने के लिए हर दिन घर के चारों ओर गंगाजल का छिड़काव अवश्य करें। दोस्तों, आपको जानकर आश्चर्य होगा कि मुगल बादशाह अकबर सिर्फ गंगा का पानी पीते थे। उनके लिए ड्रमों में विशेष तौर पर गंगाजल आगरा मंगवाया जाता था। सत्रहवीं शताब्दी में फ्रेंच यात्री जीन बैप्टिस्ट ने भारत यात्रा के बाद कहा था कि गंगा के पानी में दवाओं जैसी ताकत है। गंगा के कच्चे पानी में बैक्टीरिया दो घंटे से ज्यादा जिंदा नहीं रहते। गंगा किनारे के शहरों में आज भी ऐसी दंत कथाएं सुनने को मिलती हैं कि गंगाजल में नहाकर लोगों के गंभीर रोग भी ठीक हो गए। दोस्तों, अब जानते हैं गंगा जल के प्रयोग। गंगाजल में स्नान करने से सभी तरह के पाप धुल जाते हैं। गंगा को पाप मोचनी नदी कहा जाता है। गंगा के जल को घर में सूर्य या चंद्र ग्रहण के समय छिड़कने से ग्रहण का प्रभाव समाप्त हो जाता है। किसी भी मांगलिक अवसर पर घर, यज्ञ वेदी या किसी स्थान को शुद्ध करने के लिए गंगा जल का प्रयोग किया जाता है।
गंगा का पानी पीने से सभी के रोग और शोक मिट जाते हैं। शिवजी की जटाओं से निकलने के कारण इसके जल को बहुत ही पवित्र माना जाता है। कहते हैं कि किसी के प्राण नहीं छूट रहे हैं और वह तड़फ रहा है तो उसके मुंह में गंगा जल डालने से वह शांति से देह छोड़ देता है। गंगा ही एकमात्र ऐसी नदी है जहां पर अमृत कुंभ की बूंदें दो जगह गिरी थी, प्रयाग और हरिद्वार में, इसीलिए इसके जल का महत्व बढ़ जाता है और इसीलिए यहाँ कुंभ का आयोजन होता है। गंगा का जल कभी अशुद्ध नहीं होता और न ही यह सड़ता है, इसीलिए इस जल को घर में एक तांबे या पीतल के लोटे में भरकर रखा जाता है। इसे घर में रखने से सभी तरह के संकटों का समाधान होकर शुभ ही होता है। गंगा का जल किसी अन्य जल में डाल देने से वह जल भी शुद्ध होकर गंगा के समान हो जाता है, क्योंकि बैक्टीरियोफेज नामक जीवाणु गंगाजल में मौजूद जो पानी को शुद्ध कर देते हैं। गंगाजल में प्राणवायु की प्रचुरता बनाए रखने की अद्भुत क्षमता है। गंगा के पानी में वातावरण से ऑक्सीजन सोखने की अद्भुत क्षमता है। जहां ऑक्सीजन की कमी लगे तब इस नदी के किनारे रहकर या इसके पानी को पीकर इसे प्राप्त किया जा सकता है। दोस्तों, गंगा के पानी से हैजा और पेचिश जैसी बीमारियों का खतरा बहुत ही कम हो जाता है। इस जल को कभी भी किसी भी शुद्ध स्थान से पिया जा सकता है। तो दोस्तों, कैसा लगा आपको ये video हमें कमेंट करके जरूर बताएं। video को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो।